नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 2 July 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। हिंदू में तो आज काम के आर्टिकल्स हैं नहीं, एक जीएसटी का छोटा सा आर्टिकल है जिसे हम डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले हम इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल डिस्कस करेंगे सर्विस सेक्टर से संबंधित। दूसरा आर्टिकल जीएसटी से संबंधित, ये छोटा सा डिस्कस कर लेंगे। तीसरा टाइम्स ऑफ इंडिया का एक आर्टिकल डिस्कस करेंगे और चौथा Money laundering से संबंधित। ये देखो एथिक्स में कुछ इस्तेमाल होने वाले एग्जाम्पल्स हैं। अब्राहम लिंकन जो एक महान लीडर थे उनसे संबंधित हैं। उनकी कुछ क्वालिटीज़ हैं जो केस स्टडीज़ में आप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे लिसनिंग एंड कम्युनिकेटिंग। बहुत बढ़िया लिसनर थे वो, उनके कॉन्टैक्ट में जो भी लोग थे उनकी बात वो सुनते थे और इवन उनसे ना भी एग्री करते बात जरूर सुनते थे। वो सोच, वो उनका मानना था कि हो सकता है डायरेक्टली आइडिया काम का ना हो लेकिन किसी और जगह वो फिट बैठ सकता है, तो वो कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को सुनते और उनको उस इस प्रकार से जनता को बताते कि एक साधारण से साधारण पर्सन भी उसे आसानी से समझ सके। इसके बाद next, awareness of the needs and feelings of other. वो दूसरों की जरूरतों को और दूसरों की फीलिंग्स को समझते थे। जैसे देखो उनके आसपास जो भी लोग होते थे उनकी ओपिनियन बेशक अलग-अलग हो लेकिन सबको एक प्लेटफॉर्म पर लेके आना, मतलब वो एक ग्रेटेस्ट मीडिएटर थे। कैसे अलग-अलग ओपिनियन के बीच में मीडिएट करना और एक सहमति बनाना। एज ए सिविल सर्वेंट भी आपको देखो इस आर्ट की आवश्यकता होगी। और जैसे सिविल वार खत्म हुआ था यूएसए में उस समय, तो जो आर्मी हार गई थी ना, उस हारी हुई आर्मी के कमांडर्स को उन्होंने ना ह्यूमिलिएट नहीं किया था, इवन हारी हुई आर्मी के सोल्जर्स को भी वापस जाने दिया था, सिर्फ हथियारों को जमा करवाने के लिए बोला था, क्योंकि उनको पता था कि अगर ह्यूमिलिएट करेंगे तो वो फिर से हथियार उठा लेंगे और फिर से उनमें नाराजगी पैदा होगी और सिविल वार चलता जाएगा। Next, ability to learn from mistakes. देखो उनका एटीट्यूड ऐसा था कि वो नए-नए आइडियाज़ के प्रति हमेशा रिसेप्टिव रहते थे। उन्हें पता था कि मैं सब कुछ नहीं जानता हूँ और नॉलेज जो है वो कहीं से भी आ सकती है और कुछ पर्सन्स ऐसे हैं जिनके पास मेरे से ज़्यादा नॉलेज है, मेरे से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है, तो उनसे हमें सीखना चाहिए और इस चीज़ के प्रति वो हमेशा रिसेप्टिव रहते थे। तो ये कुछ आइडियाज़ हैं एज ए सिविल सर्वेंट, आप में भी ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए और केस स्टडीज़ में आप इनका इस्तेमाल कर सकते हो। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article service sector से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
देखो, इससे पहले कि हम इस आर्टिकल को डिस्कस करना स्टार्ट करें, कुछ बेसिक जो डेटा है वो हम जान लेते हैं। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं, सर्विस सेक्टर का आज के समय में जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है बताइए? सर्विस सेक्टर का कितना है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का कितना है और सबसे लास्ट में एग्रीकल्चर सेक्टर का देश की जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कितना है। सबसे पहले बात करें एग्रीकल्चर की। एग्रीकल्चर सेक्टर का देश की जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है 20.19% और इंडस्ट्रियल सेक्टर का कितना 25.92%। सबसे ज़्यादा है सर्विस सेक्टर का 53.98% और सर्विस सेक्टर में भी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, डिफेंस एंड दूसरी जो सर्विसेज है ना, इनका कंट्रीब्यूशन है 15.42। फाइनेंस, रियल एस्टेट, दूसरी प्रोफेशनल सर्विसेज जैसे वकील की सर्विस है, डॉक्टर की सर्विस है, इनका कंट्रीब्यूशन है 22.05% और सबसे लास्ट में trade, hotels, transport, communication, service related to broadcasting, इनका कंट्रीब्यूशन है सर्विस सेक्टर में कितना 16.42%। ठीक इसी प्रकार से मैन्युफैक्चरिंग में भी आप अलग अलग कंपोनेंट देख सकते हो, जैसे कंस्ट्रक्शन सेक्टर का है 7.16%, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, वाटर सप्लाई, दूसरी यूटिलिटी सर्विसेज इनका है 2.7%, माइनिंग एंड क्वेरिंग इनका है 1.63% और सीधा मैन्युफैक्चरिंग का है 14.43%। तो ये बेसिक डेटा जानना जरूरी था। अब देखो, इंडिया जल्द ही 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनना चाहता है और बन भी जाएगा जल्द ही, यानी 2030 आते आते जो इंटरनेशनल ट्रेड होगा ना इंडिया का, चाहे वो गुड्स की बात हो या फिर सर्विसेज की। गुड्स जैसे कि देखो मोबाइल फोन है, पेन है, ये सब गुड्स हैं। Services for example TCS UK government को सर्विस प्रोवाइड करती है, उनका डेटा मैनेज करती है, तो ये सर्विस का एक्सपोर्ट है। अगर मान लीजिए कोई टूरिस्ट इंडिया में आता है, पैसा खर्च करता है, तो वो भी एक प्रकार से एक्सपोर्ट है। इस पर यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था एक बार प्री में। इस आर्टिकल को जैसे डिस्कस करेंगे आगे आगे आपको थोड़ी और क्लैरिटी आएगी, समझ रहे हो? मतलब ओवरऑल इंडिया जल्द ही 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगा, लेकिन 2030 आते आते इंडिया का जो इंटरनेशनल ट्रेड है ना गुड्स एंड सर्विसेज के मामले में, वो जल्द ही 2 ट्रिलियन डॉलर का हो जाएगा। सर्विस सेक्टर जितना कंट्रीब्यूट करता है ना जीडीपी में, वो आप बाकी दोनों को मिला लो ना, एग्रीकल्चर को भी और इंडस्ट्रियल सेक्टर को भी, दोनों को मिलाने के बाद भी ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। जैसे इन दोनों को आप मिलाओगे 25 प्लस में 20, 46% के आसपास हो गया, और ये है 53 पॉइंट समथिंग। तो सर्विस सेक्टर देश के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन मेन एसेंस जो है ना इस आर्टिकल का वो यही है, सरकार मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर ज़्यादा फोकस करती है और एग्रीकल्चर पर भी, लेकिन सर्विस सेक्टर पर सरकार उतना ध्यान नहीं देती।
जो देखो पिछला फाइनेंशियल ईयर था ना, इसमें इंडिया की एक बड़ी अचीवमेंट रही। पूरे साल में जो मर्चेंडाइज का एक्सपोर्ट था ना, वो 400 बिलियन डॉलर्स को पार कर गया। लेकिन आप ये भी तो देखिए ना, हमने गुड्स इंपोर्ट कितने के किए, 600 बिलियन डॉलर्स के। मतलब जितना हमने इंपोर्ट किया, जितना हमने एक्सपोर्ट किया, उससे ज्यादा तो हमने इंपोर्ट कर लिया। तो ओवरऑल मर्चेंडाइज में ट्रेड डेफिसिट है कितना, 200 बिलियन डॉलर्स का। लेकिन सर्विस सेक्टर की बात कीजिए, हमने सर्विस सेक्टर में कितना एक्सपोर्ट किया, दो सौ चौवन, two fifty four billion dollars का। लेकिन इसमें इंपोर्ट बहुत कम किया ना, 100 बिलियन डॉलर्स का। तो ओवरऑल इसमें हम सरप्लस में हैं, कितना, one fifty four billion dollars. और जितना सर्विस सेक्टर में एक्सपोर्ट हुआ उसमें से अराउंड 50% तो देखो आईटी सर्विसेज का है, IT and ITES. ITES मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विसेज। इसका एग्जांपल मैं आपको देता हूं। जब मैं टीसीएस में था ना, तो उस समय ऑनलाइन एग्जाम्स का चलन स्टार्ट ही हुआ था, तो हमें आईटीईएस में डाल दिया गया। टीसीएस की अलग से ब्रांच थी आईटीईएस, उसमें हमें डाल दिया गया और हमें बोला गया कि आपको ना आईबीपीएस और गेट का एग्जाम कंडक्ट करवाना है। तो दो बार के लिए मैंने वो एग्जाम कंडक्ट करवाया था, आईबीपीएस का और गेट का। तो ये एक एग्जाम्पल है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विस का एग्जाम कंडक्ट करवाना। उसी प्रकार से ऐसी कोई सर्विस जिसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता हो, सर्विस ओवरऑल अलग हो, जैसे सर्विस थी एग्जाम कंडक्ट करवाना, बट सर्विस प्रोवाइड करने में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का तो यूज था ना। तो पॉइंट ये था, 50% और इससे ज़्यादा सर्विस एक्सपोर्ट जो है वो आईटी और आईटीईएस का है, और बाकी management, legal, accounting, logistic, travel, tourism, education, health care, इन सर्विसेज के एक्सपोर्ट का है बाकी कंट्रीब्यूशन। सर्विस सेक्टर को देखो इंसेंटिव्स के मामले में वो रिकॉग्निशन नहीं मिलती जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को मिलती है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बूस्ट करने के लिए सरकार कितने कदम उठाती है, जैसे प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, अलग से पैकेज भी काफी बार अनाउंस किए जाते हैं, बट सर्विस सेक्टर के लिए सरकार उतना नहीं करती। सरकार को ये लगता है जैसे देश का आईटी सेक्टर है ना, वो सरकार की मिनिमम इंटरवेंशन से अपने आप से पनप गया है। एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, आपको याद होगा कि आईटी सेक्टर देश का ना अच्छा हुआ, उसका रीजन एक ये भी है कि इसमें गवर्नेंस मिनिमम रही, अदरवाइज तो सरकार जिस चीज में दखलंदाजी करती है ना, सरकार उस चीज को डिस्ट्रॉय कर देती है। ऐसा वो राइटर बोल रहे थे जिस जो आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि आईटी सेक्टर में सरकार का दखल नहीं रहा, इसीलिए आईटी सेक्टर देश का मजबूत हो गया। सरकार रेगुलेट करने के चक्कर में ना कई बार कुछ सेक्टर्स को तबाह कर देती है। तो अभी सरकार की सोच ये है कि आईटी सेक्टर हमारी इंटरवेंशन के बिना पनप गया और इसको हैंड होल्डिंग की आवश्यकता नहीं है, इसको कोई इंसेंटिव देने की आवश्यकता नहीं है। इसी वजह से जहां मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में MEIS यानी मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट इंसेंटिव स्कीम है, इसमें ज़्यादा इंसेंटिव मिलते हैं as comparison to S E I S scheme में, यानी सर्विस एक्सपोर्ट इंसेंटिव स्कीम में। अगर देखो सर्विस सेक्टर में भी उतने ही इंसेंटिव मिले तो देश का जो सर्विस सेक्टर है ना इंटरनेशनली कॉम्पिटिटिव हो जाए। अभी देखो इंडिया का ना मुकाबला है सर्विस सेक्टर के मामले में वियतनाम, इंडोनेशिया, इन देशों से, क्योंकि यहाँ भी पॉपुलेशन यंग है और सर्विसेज सस्ती हैं, तो वहां से भी बहुत लोग जाते हैं वेस्टर्न कंट्रीज में काम करने के लिए। बांग्लादेश भी हमारा कॉम्पिटिटिव है इस मामले में। जैसे गल्फ कंट्रीज में आप इंडिया के लोग देखोगे, बांग्लादेश के लोग देखोगे, पाकिस्तान के लोग देखोगे। इसके बाद राइटर सजेशन देते हैं हमें ना, मतलब सरकार को कोशिश करनी चाहिए कि आने वाले सात आठ सालों में सर्विस सेक्टर का जो एक्सपोर्ट है ना उसे चार गुना बढ़ा दिया जाए, और इसके लिए सरकार को एक स्ट्रेटेजिक रोड मैप तैयार करना चाहिए। फोकस होना चाहिए आईटी सेक्टर को छोड़ के बाकी दूसरे सेक्टर्स पर। बाकी दूसरे सेक्टर्स आईटी सेक्टर के अलावा जैसे देखो legal, accounting, logistic, travel, tourism, education, health care, ये सब चीजें। जैसे राइटर सजेशन देते हैं इंटरनेशनल टूरिज्म से। हमारे देश में हम इंटरनेशनल टूरिज्म को कैसे बूस्ट कर सकते हैं? अगर बाहर से टूरिस्ट हमारे देश में आएंगे तो वो एक प्रकार से एक्सपोर्ट है सर्विसेज का, तो कैसे कर सकते हैं? कनेक्टिविटी को इंप्रूव करके, पीपीपी मॉडल की सहायता से, public partnership, public private partnership, इस मॉडल की सहायता से नए नए एयरपोर्ट्स बनाए जा सकते हैं, हाईवेज इस्टेब्लिश किए जा सकते हैं। और देखो मान लीजिए हमारे देश में ज़्यादा होटल्स हों और हॉस्पिटैलिटी से संबंधित चीज़ें हों, तो इसके लिए इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योरशिप को बूस्ट किया जा सकता है और गवर्नमेंट इसके लिए इंसेंटिव दे सकती है। जैसे मान लीजिए आप सर्विस सेक्टर में कोई नया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करते हो, फॉर एग्जांपल होटल बनाते हो, तो आपको ना डायरेक्ट टैक्सेशन में छूट मिलेगी, आप पे मतलब इनकम टैक्स कम लगेगा, इस टाइप का कुछ, ताकि ज़्यादा लोग फिर इस सर्विस सेक्टर में इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करें हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में। नेक्स्ट, जैसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, उसी प्रकार की scheme hospitality, education, health care इनमें भी लॉन्च की जा सकती है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे मेडिकल टूरिज्म है, दूसरे देशों से लोग इंडिया में आते हैं इलाज करवाने के लिए। जो लोग दिल्ली में राजेंद्र नगर के पास करोल बाग में रहते हैं ना, तो उन्होंने देखा होगा हॉस्पिटल है बी एल के, बी एल कपूर। तो बी एल कपूर हॉस्पिटल में आप देखोगे बहुत से अफ्रीका के और वेस्ट एशिया के आते हैं पेशेंट्स इलाज करवाने के लिए, तो वो हॉस्पिटल बहुत अच्छा है मेडिकल टूरिज्म के मामले में। उसी प्रकार से देश में हमारे दिल्ली में और साउथ इंडिया में बल्कि ज़्यादा है, वहाँ पे ना मेडिकल टूरिज्म काफ़ी अच्छा है। तो ऐसा हो सकता है कि अगर एक हॉस्पिटल इतने पेशेंट्स को कैटर करता है तो उसे थोड़ा इंसेंटिव दिया जाए, जैसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में होता है ना कि जितने आप प्रोडक्शन इंक्रीज करोगे मोबाइल फ़ोन की तो आपको उतना इंसेंटिव मिलेगा, तो वैसा ही इंसेंटिव सर्विस सेक्टर में भी आप थोड़ा बहुत ला सकते हो। लास्ट में राइटर एक ही बात बोलते हैं, इंडिया को ना मल्टीपल सेक्टर्स पर रिलाई करना चाहिए, इंक्लूडिंग मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज, क्योंकि अब इंडिया फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है और जल्द ही एक बहुत बड़ी इकोनॉमी बनने वाला है। तो सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर बूस्ट करके या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर पर बूस्ट करके काम नहीं चलेगा, सर्विस सेक्टर जो देश की ताकत है उसे नहीं भूलना चाहिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो जीएसटी काउंसिल से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। जीएसटी काउंसिल की हाल ही में 9 महीने बाद मीटिंग हुई, तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है जीएसटी काउंसिल के बारे में। जॉइंट फोरम है सेंटर और स्टेट्स का, चेयरमैन होते हैं यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर और विभिन्न स्टेट्स और यूटीज के मिनिस्टर्स जो नॉमिनेटेड होते हैं ना वो मेंबर होते हैं। वोटिंग पावर होती है सेंटर के पास 1/3 और स्टेट्स के पास में होती है 2/3। ये जीएसटी काउंसिल जीएसटी से संबंधित इंपॉर्टेंट फैसले लेती हैं, जैसे tax rate, exemption list, threshold list. तो 9 महीने बाद मीटिंग हुई इस जीएसटी काउंसिल की। मीनवाइल 4 अलग अलग इश्यूज के लिए मिनिस्ट्रियल ग्रुप गठित किए गए थे, उन्होंने कुछ फैसले लिए और उनको अप्रूवल दे दिया गया। इस मीटिंग में एक फैसले को आगे पोस्टपोन कर दिया गया। एक नया मिनिस्ट्रियल पैनल गठित किया गया है, किस लिए? जीएसटी डिस्प्यूट्स को सोल्व करने के लिए एपिलेट ट्रिब्यूनल इस्टेब्लिश करना है, इसके लिए एक नया मिनिस्ट्रियल पैनल गठित किया गया है। अब देखो जो जो इंपॉर्टेंट फैसले हुए ना इस जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में वो बताता हूं। जैसे टैक्स रेट्स को रैशनलाइज करने का फैसला लिया गया, जो मैंने बताया ना कुछ मिनिस्ट्रियल ग्रुप पहले गठित किए गए थे तो उनकी रिपोर्ट पर इस मीटिंग में एक्ट किया गया, एक्शन लिया गया। तो एक इंटरिम रिपोर्ट आई थी मिनिस्ट्रियल ग्रुप की जिसमें कहा गया था कि इन टैक्स रेट्स को आप रैशनलाइज कर दीजिए। कुछ प्रोडक्ट्स पे पहले ना एग्जम्पशन मिला हुआ था, यानी जीएसटी नहीं लगता था, लेकिन अब सरकार को लगता है कि क्यों नहीं लगता भाई, हम यहां से भी टैक्स वसूलेंगे, तो सरकार ने उस एग्जम्पशन को खत्म कर दिया है। इसके अलावा सरकार ने इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर को एड्रेस करने के लिए भी कदम उठाए हैं इस जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में। इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर का क्या मतलब होता है? मान लीजिए मोबाइल फोन है, एग्जाम्पल है, एसेंस समझिएगा एग्जाम्पल का। मोबाइल फोन अगर बाहर से इंपोर्ट करते हैं उस पर कोई टैक्स नहीं लगता, तो मोबाइल फोन इंपोर्ट हो जाता है 10,000 का। लेकिन सेम मोबाइल फोन के जो रॉ मटेरियल है ना, रॉ मटेरियल जैसे चिप है, डिस्प्ले है, उनको आप दूसरे देशों से इंपोर्ट करोगे ना, उस पर टैरिफ लगता है 15%, 18%।
तो फिर ये तो लोकल मैन्युफैक्चरर के लिए नुकसानदायक हो गया ना, क्योंकि वो अगर रॉ मटेरियल दूसरे देशों से इंपोर्ट करके यहाँ पे मैन्युफैक्चर करेंगे, असेंबल करेंगे, तो उनको महंगा पड़ेगा, क्योंकि रॉ मटेरियल पे तो टैरिफ लग रहा है, इंपोर्ट ड्यूटी लग रही है, बट फाइनल प्रोडक्ट पे नहीं लग रही है। फाइनल प्रोडक्ट दस हज़ार का हो जाता है आसानी से इंपोर्ट, क्योंकि उस पर कोई टैक्स नहीं है, लेकिन रॉ मटेरियल पे टैरिफ पंद्रह परसेंट अठारह परसेंट है। इस वजह से लोकल मैन्युफैक्चरर अगर उस मोबाइल फोन को असेंबल करता है तो वो पड़ता है लोकल मैन्युफैक्चरर को ग्यारह हज़ार का। तो फिर लोकल मैन्युफैक्चरर तो तबाह हो गए ना, मतलब वो काम ही नहीं कर सकेंगे। तो इस चीज को कहते हैं इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर, कि रॉ मटेरियल पे बल्कि आप टैक्स लगा रहे हो और फाइनल प्रोडक्ट पे नहीं लगा रहे हो। तो इसको एड्रेस करने के लिए भी कदम उठाए गए। बट देखो इससे इन्फ्लेशन बढ़ेगा। बहुत सारे प्रोडक्ट्स पे ना अब जीएसटी इंक्रीज कर दिया है, जैसे मशीन फॉर क्लीनिंग, सॉर्टिंग और grading, seed, grain pulse, machinery used in milling industry और for the working of cereals, ये सब बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। <laughs> याद कीजिए जीएसटी से संबंधित हमने आर्टिकल डिस्कस किया था ना कि ये ब्यूरोक्रेट्स बैठे बैठे यही सोचते रहते हैं क्या कि रोटी पर कितना जीएसटी लगेगा, परोठा पे कितना लगेगा। और मैंने बोला था आपको कि यूपीएससी इस पे क्वेश्चन भी पूछ लेती है। लिटरली यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा हुआ है टैक्स रेट से संबंधित, जीएसटी रेट से संबंधित। खैर आगे चलते हैं। इसके अलावा जीएसटी काउंसिल की इस मीटिंग में ये बोला गया जो नई फर्म्स हैं उनको रजिस्टर करवाने के लिए जो नॉर्म्स हैं, कंडीशंस हैं, थोड़ी टाइट बनाई जाएगी। और टैक्स इवेजन को रोकने के लिए, लोग टैक्स इवेड कर देते हैं ना, उसको रोकने के लिए लूप होल्स को एड्रेस किया जाएगा कि ताकि लोग जो हैं वो टैक्स चोरी ना कर सकें। अब वैसे देखो सेंटर और स्टेट्स के बीच में चूंकि ट्रस्ट डेफिसिट काफी ज्यादा बढ़ गया है, सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट भी आई थी कि जीएसटी काउंसिल में जो कुछ हुआ वो फाइनल नहीं है, स्टेट रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं उसके खिलाफ। हालांकि इस चीज को लेकर ना इतना स्टेट्स ने हुआ नहीं मचाया सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के ऊपर, बट स्टेट्स ने एक चीज जरूर बोली कि जो 1 जुलाई 2022 से कंपनसेशन जो 5 सालों से मिल रहा था ना, 2017 से लेके 2022 तक कंपनसेशन का प्रोविजन था, वो अब खत्म हो जाएगा। तो स्टेट्स ने कहा कि इसे कुछ और सालों के लिए एक्सटेंड किया जाए। मैं आपको बेसिक्स बता देता हूं। जब जीएसटी आया था ना तो विभिन्न स्टेट्स को डर था कि जीएसटी आने के बाद हमारा रेवेन्यू जो है ना वो कम हो जाएगा। तो सेंटर ने गारंटी दी थी कि 5 सालों तक हम गारंटी लेते हैं कि आपका रेवेन्यू कम नहीं होगा, तो हम आपको कंपनसेशन देते रहेंगे अगर आपका रेवेन्यू कम होता है तो। तो 5 सालों तक ना सेंटर से पैसा आता रहा स्टेट्स में, और सेंटर से क्या आता रहा, अलग से इसके लिए कंपनसेशन सेस भी लगाया गया था। सेस मतलब टैक्स ऑन टैक्स, तो इसके लिए अलग से कंपनसेशन सेस लगा दिया गया था स्टेट्स को कंपनसेट करने के लिए। बट वो टाइम पीरियड अभी खत्म हो रहा है, तो स्टेट्स को ना अब पैसा मिलना बंद हो जाएगा 1 जुलाई से, आ गया 1 जुलाई तो। तो स्टेट्स ने कहा कि इसे आप एक्सटेंड कर दीजिए। पहले तो सेंटर ने ना पिछली मीटिंग में टोटली मना कर दिया था, नो नो मींस नो। लेकिन इस बार ना फाइनेंस मिनिस्टर ने बात सुनी स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर्स की ध्यान से और बोला कि ठीक है, इस इशू पर सोचते हैं और ओपन रखते हैं इस इशू को।
एक अच्छी बात देखो ये रही, इवन बीजेपी के जो फाइनेंस मिनिस्टर है ना, बीजेपी रूल्ड स्टेट्स के, जैसे हरियाणा, महाराष्ट्र, नहीं महाराष्ट्र तो अभी सरकार चेंज हुई है, बीजेपी के जैसे हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, असम, यहाँ के भी फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला कि आप इस कंपनसेशन को ना थोड़े और सालों के लिए इंक्रीज कर दीजिए ताकि हमारा काम चलता रहे। तो ये अच्छी चीज़ है कि इवन बीजेपी रूल्ड स्टेट्स के मिनिस्टर भी इस मुद्दे पर बोल रहे हैं पार्टी लाइन से हट के। ये हमारे देश के फिस्कल फेडरलिज्म के लिए भी अच्छा है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने जीएसटी से संबंधित डिस्कस किया। चलते हैं आगे। इसके बाद next article Times of India का सिंगल यूज प्लास्टिक के ऊपर 1 जुलाई से लगे बैन से संबंधित है। देखो सीधा पॉइंट पे आता हूं, ये पहली बार नहीं है कि सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाया हो। 1999 से पहला अटेम्प्ट किया गया था। सिंगल यूज प्लास्टिक का सबसे बड़ा एग्जाम्पल पॉलिथीन पर बैन लगाने का। उसके बाद 3 नेशनल और कई सारे स्टेट लॉज आ चुके हैं ताकि सिंगल यूज प्लास्टिक को फेज आउट किया जा सके पूरी तरह से। बट देखो पिछले 23 सालों में हम इवन पॉलिथीन बैग के यूज को पूरी तरह से समाप्त नहीं कर पाए हैं। इसके काफी सारे रीजंस भी हैं। जब तक हम रीजन में नहीं जाएंगे ना, तब फिर तो इस बार भी जो सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाया ना, उसको इंप्लीमेंट करने में हम फेल हो जाएंगे। सबसे पहली चीज, अल्टरनेटिव नहीं है मार्केट में। सिंगल यूज प्लास्टिक को ना बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, सबसे सस्ता है, कन्वीनियंट है। तो जब तक कोई उतना ही अफोर्डेबल और कन्वीनियंट ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा ना, तब तक इस सिंगल यूज प्लास्टिक को पूरी तरह से एलिमिनेट करना, इसके यूज को आसान नहीं होगा। दूसरी चीज, अभी देखो सिंगल यूज प्लास्टिक के काफी ज्यादा वॉल्यूम्स यूज होते हैं। जैसे जितना प्लास्टिक हमारे देश में कंज्यूम होता है ना, 1/3 तो सिंगल यूज प्लास्टिक होता है। यूं कहें पूरे साल में 6-7 million ton single use plastic use होता है। तो गवर्नमेंट ना अल्टरनेटिव इंडस्ट्री को प्रमोट नहीं कर पाई है। इतने बड़ी वॉल्यूम्स में सिंगल यूज प्लास्टिक इस्तेमाल होता है, तो अल्टरनेटिव इंडस्ट्री को प्रमोट करना तो जरूरी है ना, ताकि अगर ये इस ये इंडस्ट्री पूरी तरह से खत्म होती है तो इस इंडस्ट्री में लगे जो वर्कर्स हैं उनको दूसरी जगहों पर काम मिल सके। ये देखो यहां पे पॉइंट है, अल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना जरूरी है लाखों वर्कर्स को जो इस इंडस्ट्री में काम करते हैं। हजारों फैक्ट्रीज हैं सिंगल यूज प्लास्टिक की और उसमें लाखों वर्कर्स काम करते हैं, तो इनको अल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज तो प्रोवाइड करनी पड़ेगी ना। सरकार अल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती नहीं है, इनके बिजनेस को एकदम से इलीगल कर देती है। तो फिर इंडस्ट्री वाले ऑफिशियल्स को ब्राइब देते हैं और ऑफिशियल्स भी लोकल लेवल पे जो काम करते हैं उनको सोचता है कि बेचारों की जॉब चल रही है, रिश्वत ले लेते हैं। मतलब सोच रहे हो, उनकी अलग ही सोच है कि विन विन सिचुएशन है। सबसे लास्ट पॉइंट ये है, मार्केट अनप्रिपेयर्ड है जो ये सिंगल यूज प्लास्टिक पे बैन लगा है। कस्टमर्स रेडी नहीं है कन्वीनियंस को सेक्रीफाइस करने के लिए। उनको लगता है कि सब्जी ली, पॉलिथीन में डालेंगे, घर आ जाएंगे, हमारा कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगा। अगर अलग से पेपर वाले कैरी बैग लेंगे तो खर्चा करना पड़ेगा, वो कस्टमर नहीं चाहता।
अब देखो राइटर ना एक चीज कहते हैं, तो क्या अल्टरनेटिव हो सकते हैं, किस टाइप के अल्टरनेटिव हम ढूंढ रहे हैं। जैसे ना प्लास्टिक के कप में चाय पी जाती है, है ना, डिस्पोजल जो कप होता है, तो उसकी जगह कुल्हड़ इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन कुल्हड़ महंगा आता है और हर बार कुल्हड़ इस्तेमाल करेंगे तो देश में इतनी सारी मिट्टी खत्म हो जाएगी, ऐसा राइटर बोलते हैं। तो कुल्हड़ एक बार के इस्तेमाल के लिए नहीं होता, कुल्हड़ मल्टीपल यूज के लिए होता है, सिंगल यूज के लिए कुल्हड़ नहीं है, और कुल्हड़ महंगा भी आता है। तो क्या बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक हम इस्तेमाल कर सकते हैं? राइटर कहते हैं नहीं, बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक भी महंगा होता है और बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का इस्तेमाल बार बार करेंगे तो वो दिक्कत तो है ना, फूड चेन में प्लास्टिक एंटर कर जाता है और सेहत को नुकसान पहुंचाता है। तो सिंपली सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन लगाना और दूसरे single products, single use products पर शिफ्ट करना, ये एक सॉल्यूशन नहीं है राइटर के अनुसार। राइटर के अनुसार सॉल्यूशन ये है सर्कुलर इकोनॉमी को प्रमोट करना। सर्कुलर इकोनॉमी मतलब बार बार आप रीयूज करो चीजों को, रिसाइकल करो, इस पे हमें फोकस करना है। यहां पर देखिए आप, असली सॉल्यूशन ये है चीजों के ना मल्टीपल यूज पे आप फोकस करो। पुराने समय में इतने पॉलिथीन नहीं हुआ करते थे तो लोग कपड़े का कोई थैला लेकर जाते थे, लेकिन जब कन्वीनियंट ऑप्शंस अवेलेबल है ना तो फिर लोग सोचते हैं थैला क्या लेके जाएं, थैली मिल जाएगी। तो हमें ना चीज़ों के मल्टीपल यूज पर फोकस करना होगा। और इन्वायरमेंट पॉलिसी जब भी कोई बने ना, जैसे ये सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगा दिया, तो वो ना इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल पॉलिसी के हिसाब से बने। सीधा एक इन्वायरमेंट पॉलिसी आप बनाओगे ना सफल नहीं होगी, लेकिन आप इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए बनाओगे ना तब वो पॉलिसी सफल हो सकती है। तो ये हमने छोटा सा आर्टिकल डिस्कस किया सिंगल यूज प्लास्टिक के ऊपर लगे बैन से संबंधित। चलते हैं आगे।
GS paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है कबीर श्रीवास्तव के द्वारा। आप पहले मुझे एक बात बताइए, ब्लैक मनी से आप क्या समझते हो? ब्लैक मनी का मतलब क्या है? देखो, ब्लैक मनी का मतलब ये है या तो वो पैसा जिसे इलीगल एक्टिविटीज़ की सहायता से कमाया गया है, जैसे बैंक लूट कर, रोबरी करके, ड्रग्स बेच के, मतलब जो भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ की सहायता से पैसा कमाया जाता है वो ब्लैक मनी है। या फिर पैसा कमाया तो लीगल एक्टिविटीज़ की सहायता से गया है लेकिन उस पर टैक्स नहीं दिया गया है, इनकम छुपा ली गई है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अगर किसी की इनकम है 25 लाख रुपए एक साल में, लेकिन वो इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को दिखाता है मेरी इनकम है सिर्फ 10 लाख रुपए और उसी के हिसाब से टैक्स भरता है। 15 लाख इनकम छुपा ली गई उस पर्सन के द्वारा, उस पर टैक्स नहीं दिया गया, उसके बारे में रिपोर्टिंग नहीं की गई इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को, तो वो हो गई ब्लैक मनी। समझ गए?
एक तो वो पैसा जो इलीगल एक्टिविटीज की सहायता से कमाया जाता है, दूसरा पैसा कमाया तो लीगल एक्टिविटीज की सहायता से गया है लेकिन उस पर टैक्स नहीं दिया गया है, तो ये मतलब होता है ब्लैक मनी का। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछता हूं, ब्लैक मनी से नुकसान क्या होता है? मतलब ऐसा क्यों कि विभिन्न देशों की सरकारें ब्लैक मनी से चिंतित होती हैं और ब्लैक मनी पर लगाम लगाने की कोशिश करती हैं? सबसे बड़ा नुकसान जो होता है गवर्नमेंट को वो रेवेन्यू का होता है। ब्लैक मनी मतलब वो पैसा जिस पर टैक्स नहीं दिया गया है। अब देखो, गवर्नमेंट को वो टैक्स प्राप्त हो जाता तो गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा रेवेन्यू प्राप्त होता, टैक्स नहीं प्राप्त हो रहा है मतलब गवर्नमेंट को रेवेन्यू का लॉस हो रहा है। अब गवर्नमेंट को रेवेन्यू का लॉस होगा तो फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा, फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा तो मार्केट से उधार लेना पड़ेगा गवर्नमेंट को, मार्केट से गवर्नमेंट उधार लेगी तो इसका बर्डन इवेंचुअली पड़ता है सिटीजन्स पर ही। काफ़ी बार देखो लो इनकम के लिए सरकार उधारी लेती है तो हमारी जो आने वाली जनरेशन्स हैं वो भी कर्ज के बोझ तले दबी रहती हैं। नेक्स्ट नुकसान होता है मॉनेटरी पॉलिसी बिकम्स इनइफेक्टिव। अब देखो आरबीआई मनी सप्लाई को कंट्रोल करती है हमारे देश में मॉनेटरी पॉलिसी की सहायता से, जैसे रेपो रेट को कम करना या फिर इंक्रीज करना। मेन जो मकसद होता है मॉनेटरी पॉलिसी का वो देखो ये होता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल में रखना, ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट के अवसर पैदा करना, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट को बूस्ट करना, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंश्योर करना, ये सब चीज़ें। वैसे अभी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को सरकार की तरफ से मेन टारगेट दिया हुआ है कि आपको इन्फ्लेशन मेंटेन रखनी है दो परसेंट से लेकर छह परसेंट के बीच। लेकिन देखो बताने वाली बात यह है, मॉनेटरी पॉलिसी का जो इफेक्ट होता है वो लेजिटिमेट मनी पे होता है ना, ब्लैक मनी पे नहीं होता है। तो इकोनॉमी में ब्लैक मनी ज्यादा हो तो फिर मॉनेटरी पॉलिसी इनइफेक्टिव हो जाती है, मॉनेटरी पॉलिसी का इफेक्ट होना बंद हो जाता है। दूसरी चीज, नेक्स्ट चीज है इन्वेस्टमेंट। देखो किसी देश की इकोनॉमी में ब्लैक मनी ज्यादा होता है तो इन्वेस्टमेंट कम आती है, क्रेडिबिलिटी जो है उस देश की वो रिलेटिवली इरोड हो जाती है। नेशनल सिक्योरिटी नेक्स्ट पॉइंट है। देखो ब्लैक मनी की सहायता से जो क्रिमिनल एक्टिविटीज हैं उन्हें फंडिंग मिलती है। फॉर एग्जाम्पल कश्मीर में आतंकवादियों को फंडिंग मिलती है ब्लैक मनी की सहायता से, और ब्लैक मनी से ही फंडिंग मिलती है नक्सलियों को। तो नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट ब्लैक मनी का इस्तेमाल किया जाता है। इवन इलेक्शंस में भी काफ़ी सारा ब्लैक मनी का इस्तेमाल होता है, जिससे इलेक्शंस की जो आउटकम है वो प्रभावित होती है। नेक्स्ट पॉइंट, देखो करप्शन काफ़ी ज़्यादा होता है ब्लैक मनी से। अब रिश्वत जो दी जाती है ऑफिशियल्स को, जो पर्सन रिश्वत देगा वो अपने इनकम टैक्स रिटर्न्स में तो नहीं दिखाएगा ना कि मैंने इस ऑफिशियल को इतनी रिश्वत दी, क्योंकि आज के समय में तो रिश्वत देना भी एक अपराध है। तो वो कहाँ से लाएगा? वो ब्लैक मनी ही देगा ऑफिशियल्स को रिश्वत के तौर पर। तो ब्लैक मनी ज़्यादा होती है तो रिश्वतखोरी बढ़ती है। तो ये हमने कुछ पॉइंट्स डिस्कस किए ब्लैक मनी से इकोनॉमी पर क्या बुरा प्रभाव पड़ता है। अभी आप इसमें और भी काफ़ी सारे पॉइंट्स ऐड कर सकते हो, जैसे ब्लैक मनी की वजह से इनइक्वालिटी जो है सोसाइटी में बढ़ती है, मतलब अमीर और ज़्यादा अमीर होता है, गरीब और ज़्यादा गरीब होता है, अमीर और गरीब के बीच की खाई बढ़ती है ब्लैक मनी की वजह से, इकोनॉमी स्लो डाउन करती है।
कुछ लोग ब्लैक मनी जो है वो अपना दूसरे देश में ट्रांसफर कर देते हैं तो अपने देश की इनकम दूसरे देशों में चली जाती है। और even ethical angle, ethical dimension भी आप ऐड कर सकते हो कि ये वैल्यूज़ के अगेंस्ट है टैक्स चोरी करना। टैक्स अगर लेजिटिमेट ढंग से दिया जाए तो ये देश की डेवलपमेंट के काम आता है। ये सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हो अगर यूपीएससी में पूछा जाए कि ब्लैक मनी से क्या नुकसान होते हैं। अब देखो नेक्स्ट हम ये डिस्कस करते हैं कि क्या कुछ सरकार की तरफ से किया गया है ब्लैक मनी पर लगाम लगाने के लिए। बहुत सारे स्टेप्स सरकार की तरफ से उठाए गए हैं। जो प्रेजेंट रूलिंग गवर्नमेंट सत्ता में आई शुरुआत में 2014 में, तो एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम फॉर्म की गई थी और ऐसा सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार किया गया था। गवर्नमेंट ने 2015 में एक बिल पास किया, undisclosed foreign income and assets imposition of tax bill 2015। मतलब अब ये बिल एक्ट बन चुका है, 2015 में ये बिल पास हो गया था। इसके अलावा टैक्स डिडक्शन एट सोर्स में सरकार रिफॉर्म्स लेके आई। सरकार की कोशिश ये है बजाय इसके कि टैक्स रेट्स को इंक्रीज किया जाए, टैक्स बेस को इंक्रीज किया जाए। मतलब सिंपल, बजाय इसके कि कुछ ही लोगों से ज़्यादा टैक्स वसूला जाए, ज़्यादा लोगों से कुछ टैक्स वसूला जाए, ये सरकार की रणनीति है। सरकार ने 2005 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को ज्वाइन कर लिया था। कैशलेस इकोनॉमी की तरफ सरकार का ध्यान ज़्यादा है ताकि ट्रांजैक्शंस सरकार की नज़रों में रहें और टैक्स ना बचाया जा सके उन लोगों के द्वारा जो टैक्स चोरी करते हैं। डीमोनेटाइजेशन सरकार ने इंप्लीमेंट किया, स्विट्जरलैंड पे प्रेशर लगाया दूसरे देशों के साथ मिलके। अब स्विट्जरलैंड जो है वो केस बाय केसेस पर हमसे डिटेल्स शेयर करता है हमारे देश के उन लोगों के अकाउंट्स की जिन पर इनकम टैक्स अथॉरिटीज को शक है। अब रियल एस्टेट और बड़ी ट्रांजैक्शंस के लिए पैन कार्ड जो है वो कंपलसरी कर दिया गया है। दूसरे देशों के साथ सरकार double taxation avoidance agreement sign कर रही है। तो ये कुछ मुख्य स्टेप्स हैं जो सरकार ने लिए हैं ब्लैक मनी की समस्या को एड्रेस करने के लिए। इसके अलावा देखो और भी काफ़ी सारे एक्ट्स बने हैं ब्लैक मनी पर लगाम लगाने के लिए, जैसे prevention of money laundering act 2002, बाद में इसमें अमेंडमेंट भी किया गया था। देखो Money laundering का मतलब होता है ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करना, काले धन को सफेद धन में कन्वर्ट करना। सफेद धन मतलब लेजिटिमेट मनी, ब्लैक मनी मतलब इलेजिटिमेट मनी। और ये कैसे किया जाता है? ये वैसे देखो तीन स्टेप्स की सहायता से किया जाता है। सबसे पहले प्लेसमेंट, दूसरे नंबर पर लेयरिंग और तीसरे नंबर पर इंटीग्रेशन। प्लेसमेंट में क्या होता है? प्लेसमेंट में देखो काले धन को सबसे पहले जमा करवाया जाता है बैंकों में, ये सबसे रिस्की स्टेप होता है। और दूसरे नंबर पे होता है लेयरिंग, मतलब जो काला धन बैंकों में एक बार जमा करवा दिया गया है बाद में उनको इधर से उधर घुमाया जाता है ट्रांजैक्शंस की सहायता से, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, दूसरे अकाउंट से तीसरे अकाउंट में, कुछ खरीद लिया कुछ बेच दिया। मतलब इतनी ज्यादा ट्रांजैक्शंस होती है लेयरिंग में कि बाद में ये पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि सबसे शुरुआत कहां से हुई थी, मतलब पैसा शुरुआत में आया कहां से था। और इंटीग्रेशन में तो वो जो ब्लैक मनी था वो वाइट मनी में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब जिसने भी प्लेसमेंट की थी उस ब्लैक मनी की, वो लेजिटिमेट पेपर्स हासिल कर लेता है, डॉक्यूमेंट्स हासिल कर लेता है, ये दिखाने के लिए कि मेरा जो पैसा है वो वाइट मनी है, ब्लैक मनी नहीं है। मतलब इंटीग्रेशन जो है ब्लैक मनी का वो कंप्लीट हो चुका है। तो ये हमने prevention of money laundering act के बारे में डिस्कस किया और Money laundering के बारे में थोड़ा सा जाना। इसके अलावा देखो फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर एक्ट 2018, विजय माल्या जैसे लोग जो भाग जाते हैं इकोनॉमिक ऑफेंस कमिट करके, उनके लिए है ये एक्ट। नेक्स्ट, चिट फंड्स के लिए सरकार बिल लेके आई और सबसे लास्ट में बेनामी ट्रांजैक्शंस प्रोहिबिशन अमेंडमेंट एक्ट 2016, बेनामी ट्रांजैक्शंस को पकड़ने के लिए और जो कल्प्रिट हैं उनकी प्रॉपर्टी को अटैच करने के लिए, सजा देने के लिए ये एक्ट था, बेनामी ट्रांजैक्शंस प्रोहिबिशन अमेंडमेंट एक्ट 2016। एक्ट तो देखो पहले भी था लेकिन उसे इंप्लीमेंट नहीं किया जाता था। तो पुराने 1988 के बेनामी ट्रांजैक्शंस एक्ट को अमेंड किया गया और अब सख्ताई से इसे इंप्लीमेंट भी किया जाता है। अब देखो क्वेश्चन ये उठता है, क्या जितना कुछ सरकार ने किया है उससे ब्लैक मनी की समस्या हल हुई है या फिर नहीं हुई है? खास करके इस आर्टिकल में फोकस है वो ब्लैक मनी जो विदेशों में जमा है। तो आर्टिकल में कहा जाता है नहीं, सरकार के जो स्टेप्स हैं वो मिसगाइडेड हैं, सरकार ने सही स्टेप्स नहीं उठाए हैं ब्लैक मनी की समस्या को एड्रेस करने के लिए। जैसे सरकार ने देखो फॉरेन एसेट्स के लिए एक एक्ट बनाया था 2015 में, undisclosed foreign income and assets act 2015। Article में कहा जाता है ये एक्ट काफी ज्यादा हार्श है और अभी तक इस एक्ट की सहायता से सरकार ने सिर्फ 12,500 करोड़ रिकवर किए हैं, जबकि इसी प्रकार का एक्ट है इंडोनेशिया का और इंडोनेशिया ने 25 लाख करोड़ रुपए रिकवर किए हैं इस प्रकार के एक्ट की सहायता से। सरकार को चाहिए था कि इस एक्ट में रेक्टिफिकेशन किया जाता, अमेंडमेंट की जाती, कोर्स करेक्शन किया जाता, बजाय इसके सरकार एक और एक्ट लेके आ गई और ज़्यादा strict, fugitive economic offenders act. देखो जो पुराना इनकम टैक्स एक्ट है उसी में इन एक्ट्स के प्रोविजन इंक्लूडेड हैं, उनको इंप्लीमेंट किया जा सकता था, नए इस प्रकार के एक्ट्स लाने की आवश्यकता थी ही नहीं। सरकार चीजों को और ज़्यादा स्ट्रिक्ट करती जा रही है, जबकि देखो काफी बार इकोनॉमिक परसुएशन की आवश्यकता होती है। जैसे यहां पर एग्जाम्पल दिया जाता है, जो देखो काला धन जमा करते हैं उनके लिए इंसेंटिव कम है। सरकार कहती है कि कम से कम 60% तो आपको टैक्स देना ही पड़ेगा अगर आप अपने ब्लैक मनी को डिस्क्लोज करते हो, तो इसलिए बहुत कम लोग अपने ब्लैक मनी को डिस्क्लोज करते हैं। तो इकोनॉमिक परसुएशन की भी आवश्यकता है, मतलब उनको थोड़ा सा इकोनॉमिकली समझाया जाए कि भैया अगर आप अपना ब्लैक मनी डिस्क्लोज करते हो तो इससे आपको ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, बजाय इसके कि अगर इनकम टैक्स अथॉरिटीज आपको पकड़ लेंगी तब जाके जो ब्लैक मनी जमा करने वाले लोग हैं वो कुछ सामने आएंगे और अपना ब्लैक मनी को डिस्क्लोज करेंगे। ऐसा इंश्योर किया गया है विभिन्न देशों में, लेकिन हमारे देश में डरा धमका के बिना इकोनॉमिक परसुएशन के चीज़ों को इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है। इसके बाद आर्टिकल में ये बोला जाता है, देखो 2014 के बाद से जो टैक्स पॉलिसी है हमारे देश में वो तीन मायनों में अलग है। सबसे पहले retrospective application of tax and penal laws. Retrospective का क्या मतलब होता है? जैसे देखो अगर आज रेप के लिए फांसी की सजा कर दी जाती है, किसी भी रेप के लिए फांसी की सजा का प्रावधान कर दिया जाता है, एक तो ये चीज होती है कि आगे फ्यूचर में जो रेप्स होंगे उन पर ये एक्ट लागू होगा। अगर ये कानून पहले जो रेप्स हुए हैं उन पर भी लागू होता है, मतलब सरकार इस कानून को रिट्रोस्पेक्टिव इंप्लीमेंट कर रही है, मतलब कानून के आने से पहले जो क्राइम हो चुके हैं उन पर भी अगर वो कानून लागू होता है तो मतलब रिट्रोस्पेक्टिव उस कानून को सरकार इंप्लीमेंट कर रही है। नेक्स्ट एस्पेक्ट है बर्डन जो है आज के समय में वो देखो सिटीजन्स पर है ये साबित करने का कि उन्होंने टैक्स चोरी नहीं की है, वो ऑफेंडर नहीं है। तीसरा एस्पेक्ट देखो होना तो ये चाहिए जब तक कि टैक्समैन यानी tax officer tax authorities prove ना कर दें तब तक सिटीजन्स के ऊपर ट्रायल नहीं चलना चाहिए। लेकिन ये बदलाव आ गया है 2014 मई के बाद से, इवन टैक्समैन प्रूव करते नहीं हैं उससे पहले ही सिटीजन्स पर ट्रायल चला दिया जाता है। तो इनके देखो बहुत खराब परिणाम निकलने लगे हैं क्योंकि जो कन्विक्शन रेट है इन मामलों में बहुत ज़्यादा कम है। ईडी हमारे देश में Money laundering के केस देखती है और ईडी के केसेस में जो कन्विक्शन रेट है वो सिर्फ एक परसेंट है, जबकि यूएस यूके में ब्लैक मनी को रोकने के लिए, Money laundering को रोकने के लिए जो एजेंसी है उसकी कन्विक्शन रेट है पचास परसेंट। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा एंकरेजिंग नहीं है, दो percent conviction rate income tax cases में रही है फाइनेंशियल ईयर 2016-2017 में। कैग की रिपोर्ट ये बोलती है जिस साल डीमोनेटाइजेशन इंप्लीमेंट हुआ था उस साल रेट्स इनकम टैक्स की दो गुना हो गई। लेकिन देखो हैरानी वाली बात यह है कि जितना अनडिस्क्लोज्ड इनकम का खुलासा किया इनकम टैक्स ने वो वन फोर्थ हो गया। मतलब रेट ज्यादा मारी डिमोनेटाइजेशन वाले साल में इनकम टैक्स ने, लेकिन अनडिस्क्लोज्ड इनकम का खुलासा कम हुआ। लास्ट में आर्टिकल में यह बोला जाता है आप इकोनॉमिक परसुएशन पे ध्यान दो। जैसे किसी चीज का देखो जब इलाज होता है तो डॉक्टर पहले ये देखता है क्या मेडिसिन देने से काम चल जाएगा, लास्ट सॉल्यूशन डॉक्टर देखता है कि कोई ऑपरेशन करना पड़े, कोई सर्जरी देखना पड़े, अदरवाइज डॉक्टर अवॉइड करता है। लेकिन सरकार उल्टा करती है, सरकार पहले ऑपरेशन कर देती है और बाद में दवाई देने की सोचती है। तो ये कुछ सॉल्यूशंस दिए जाते हैं राइटर के द्वारा। राइटर बोलते हैं जो अभी बहुत हार्श फिस्कल लॉज हैं टैक्स से संबंधित उनको रिपील किया जाना चाहिए।
और इंटरनेशनल कोऑपरेशन पे सरकार को फोकस करना चाहिए टैक्स चोरी को पकड़ने के लिए। टेक्नोलॉजी आप अच्छी लेके आओ, बिग डेटा का इस्तेमाल करो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करो, बैंकिंग पेनिट्रेशन ज़्यादा से ज़्यादा हो, ट्रांजैक्शंस ज़्यादा से ज़्यादा हो ताकि टैक्स की चोरी करना मुश्किल हो। और सबसे लास्ट में इकोनॉमिक परसुएसिव, मतलब जो ब्लैक मनी जमा करने वाले लोग हैं उनको थोड़ा सा इंसेंटिव होना चाहिए कि वो अपनी ब्लैक मनी डिस्क्लोज करें ताकि उनकी ब्लैक मनी का सरकार को पता लग सके।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.